नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, स्वागत है आप सबका मेरे न्यू ब्लॉग RS.vlogs में। आज है दोस्तों न्यू ईयर। न्यू ईयर मैंने मीठा बनाया था, अब कुछ नमकीन भी बनाना बना लेते हैं। ये ले ली मैंने हरी प्याज आधा किलो, इसको छोटा छोटा धो के अच्छे साफ़ करके मैंने काट लिया इसको। और इसमें एक आलू काट ली मैंने छोटी छोटी, थोड़ा सा अदरक, थोड़ा सा हरी मिर्च, मैंने इसमें डाल दी थोड़ी सी हल्दी, एक डेढ़ डेढ़ चम्मच के करीब जीरा, और मैं डाल दूँगी इसमें थोड़ा सा हींग, और फिर मैंने इसमें डाल दिया थोड़ा सा गरम मसाला। और अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ी सी, मैंने डाल दिया थोड़ा सा नमक, और मैंने डाल दिया इसमें थोड़ी सी अजवाइन स्वाद के अनुसार। और अब हम इसमें डाल देंगे बेसन, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। इसमें पानी ऊपर से नहीं डालना है दोस्तों, पानी डालने से पकौड़ी कुरकुरी नहीं बनेगी, इसलिए हम बेसन डाल के थोड़ा थोड़ा मिक्स करके बाइंडिंग के लिए बस बेसन डालेंगे, ज़्यादा बेसन भी नहीं डालेंगे। मैंने इधर चढ़ा दिए कढ़ाई गरम, तेल गरम होने के लिए। अब इसमें छोटे छोटे बॉल बना के डाल देंगे पकौड़े। पकौड़े थोड़ी देर एक साइड पक, थोड़ा गोल्डन ब्राउन हो जाए तब फिर तब तब फिर हम इसको पलटेंगे। देखिए दोस्तों मेरी पकौड़ी कितनी क्रिस्पी और कुरकुरी लग रही है देखने में। मेरी पकौड़ी हो गई है। अब हम कर लेंगे चटनी की तैयारी, जो कि इसके साथ चटनी बहुत ही टेस्टी लगती है, बिना चटनी के मज़े नहीं आते। इसमें डाल दी थोड़ी सी भुजिया, दो चम्मच हल्दी दही, तीन चार हरी मिर्च, थोड़ी सी प्याज, थोड़ा सा हरा लहसुन और फ्रेश ताज़ी खूब सारी धनिया। और हम इसमें डाल देंगे दो कच्चे टमाटर। टमाटर डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार और हम इसको अच्छे से पीस लेंगे। दोस्तों आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe ज़रूर करना दोस्तों। और इसमें डाल दिए मैंने थोड़ा सा काला नमक और थोड़ा एक चम्मच जीरा डाल के हम अच्छे से पीस लेंगे। देखो मेरी चटनी तैयार हो गई दोस्तों। पकौड़ी चटनी कितनी टेस्टी लग रही। बाय दोस्तों।